इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि किस तरह से आपको ऑनलाइन एग्ज़ाम लेना है, किस तरह से अपने आंसर शीट को अपलोड करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको अपने क्लास के व्हाट्सएप ग्रुप में जाना है। ये मैं व्हाट्सएप ग्रुप में आ गया। यहाँ पास आपको जो क्वेश्चन पेपर है वो PDF फॉर्मेट में दिया जाएगा। इसे आपको डाउनलोड कर लेना है। जो आपको दिख रहा होगा यहाँ स्क्रीन पे, ये देखिए PDF फॉर्मेट में है। इसे ऐसे डाउनलोड करके इसे ओपन कर लेना। जब आप ओपन करेंगे तो ओपन विथ का ऑप्शन आता है, बाय डिफ़ॉल्ट ये ओपन हो जाता है। अगर कोई प्रॉब्लम आती है आपको तो प्ले स्टोर से PDF रीडर डाउनलोड कर लीजिएगा। इसे ओपन कर लेते हैं। जनरली एंड्रॉयड में प्रॉब्लम नहीं आती है एंड्रॉयड फ़ोन में। अगर ऐसी कोई प्रॉब्लम आती है PDF को ओपन करने के लिए तो आप एक PDF रीडर प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिएगा। यहाँ पास एक सैम्पल पेपर है जो समझाने के लिए मैंने लिया है। यहाँ पास इस तरह से आपका क्वेश्चन पेपर आ जाएगा, इसे देख लीजिएगा। जो जो क्वेश्चन नंबर डले हैं उसी तरह से क्वेश्चन नंबर और आंसर नंबर डाल के आप आंसर शीट तैयार कर लीजिएगा। एक कॉपी में सारा आंसर लिख लीजिएगा। लिखने के बाद जब आपका कॉपी कंप्लीट हो जाए तो इसे क्लोज़ कर दीजिए PDF को। क्लोज़ करने के बाद आपको जाना है गूगल ड्राइव में। गूगल ड्राइव कहाँ पास होता है? हर एंड्रॉयड फ़ोन में आप इस तरह का आइकन देखते होंगे जिस पर ड्राइव लिखा रहता होगा, यही गूगल ड्राइव कहलाता है। इसे ओपन कर लेना है आपको। चलिए ओपन करते हैं इसको। इसे मैंने ओपन कर लिया है। जैसे इसको ओपन करते हैं तो देखिए राइट साइड में बॉटम पे एक प्लस का साइन आपको दिख रहा होगा। इस प्लस के साइन पे आपको टच करना। जैसे ही आप इस पर टच करेंगे मल्टीपल ऑप्शंस दिख रहे हैं। यहाँ पास एक स्कैन का ऑप्शन दिख रहा होगा जहाँ पर कैमरे का आइकन बना हुआ। तो इस कैमरे के आइकन पे आपको टच करना। चलिए स्कैन पे टच करते हैं। ये मैंने टच किया। ये आप देख रहे होंगे कि कैमरा इसका स्टार्ट हो गया है। अगर फर्स्ट टाइम आप यूज़ कर रहे होंगे इस ऑप्शन को तो हो सकता है परमिशन मांगे अलाउ करने के लिए, तो अलाउ कर दीजिएगा। यहाँ पर देखिए कोई चीज़ अगर आपको स्कैन करना है तो आप इसे ईज़िली स्कैन कर सकते हैं। यहाँ पास आप पेज को सीधा रखिएगा, बराबर रखिएगा और मोबाइल को जो है हल्का ऊपर रखिएगा, एकदम बराबर में नहीं रखना आपको, पेज के हल्का सा ऊपर रखना है और पेज आपको बराबर रखना है ताकि सारा जो मैटर है, सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो टीचर को क्लियर समझ में आए। ये हमने बराबर रखा, हल्का सा ऊपर कैमरा रखिएगा और उसके बाद इसको क्लिक कर दिएगा। क्लिक करने के बाद देखिए नीचे ओके और रीट्राई का ऑप्शन आ रहा है। तो आप अगर इमेज है अगर सही आ रही है तो ओके करेंगे, अदरवाइज़ इसको रीट्राई करके अगेन क्लिप ले लेंगे। तो यहाँ पास मैं ओके करता हूँ। ये पहला पिक आया, लेकिन यहाँ पास कुछ इन्फॉर्मेशन जो है वो कट रही है। तो यहाँ पास आपको एक बैक का बटन दिख रहा होगा, इस बैक के बटन पे टच करेंगे, फिर से ट्राई करेंगे क्लिप लेने के लिए।
ये बराबर आपको मोबाइल रखना है। क्लिक किया हमने, ओके करते हैं। ये दिख रहा होगा आपको कि साइड में इसका कट जा रहा है। क्यों कट जा रहा है? क्योंकि वहाँ पास शैडो आ रही है, परछाई आ रही है। फिर से बैक करते हैं इसको और ये फिर से किया हमने, ओके करते हैं। यहाँ पास देखिए आपका जो इमेज है वो पूरा आ गया है। अब नया इमेज ऐड करने के लिए जस्ट यहाँ पास देखिए एक प्लस का साइन बना हुआ है बॉटम में, लेफ्ट साइड में बॉटम पे एक प्लस का साइन बना हुआ है मल्टीपल इमेज ऐड करने के लिए। चलिए इस प्लस पे टच करते हैं, नेक्स्ट पेज ओपन करते हैं। यहाँ पास क्या होता है, ये स्कैनर होता है तो इसे ध्यान से स्कैन करना पड़ता है, ठीक है। बराबर इमेज को रख के इसे आप स्कैन कीजिए हल्का ऊपर, देन ओके, ये आ गया आपका। आपको यहाँ पर यही ध्यान देना है कि जो इन्फॉर्मेशन है कहीं मिस ना हो, सारा चीज़ जो आपने कॉपी में लिखा है वो सारा चीज़ आना चाहिए। नहीं आने के इसमें आपके पास बैक बटन है, आप बैक कर सकते हैं। यहाँ बस आप देख रहे हैं टू लिखा हुआ है, टू मतलब ये दूसरा इमेज है, पहला इमेज हमने स्कैन किया था तो दो इमेज लिए हैं, दूसरे दो इमेज में ये सेकंड वाला इमेज है। चलिए और प्लस करके देखते हैं, फिर से प्लस पे टच करते हैं। ये कोई इमेज है, अगर इसको स्कैन करना है इसको भी ट्राई करके देखते हैं। ये हल्का ऊपर कैमरा आपको रखना है, बराबर रखिए क्योंकि ये स्कैनर है। ये ओके किए, ये इमेज आ गया पूरा। उसके बाद आप यहाँ पास देख रहे होंगे सेव का बटन है, यहाँ बॉटम में आपको सेव का बटन दिख रहा होगा। अगर इसमें से कोई इमेज आपको हटाना है, इसको आप ऐसे स्क्रॉल करके देख सकते हैं अपने फिंगर से इसको, फर्स्ट सेकेंड थर्ड। अगर इसमें आपको लगता है कोई इमेज सही नहीं आया है, उसे हटाना चाहते हैं, तो यहाँ पास आप देख रहे होंगे एक माइनस का निशान बना हुआ है, इस पर टच करके सपोज़ ये इमेज हमको नहीं चाहिए तो आपको क्या करना होगा, इस माइनस पे टच करके इस इमेज को हम हटा सकते हैं, ठीक है। तो जो भी हटाना है उस इमेज को ला के बस ये माइनस पे टच कर लीजिए। इसके अलावा अगर आपके पास टाइम है तो आप क्रॉप वाला बटन यूज़ कर सकते हैं और इमेज को बराबर सेट कर सकते हैं। देखिए कैसे ये क्रॉप हमने यूज़ किया, यहाँ से हम थोड़ा सा इसको सीधा कर सकते हैं इमेज को और डन कर सकते हैं, ठीक है। इस तरह से हम जो इमेज है, जो पेज है, उसको हम सीधा कर सकते हैं ये इस ऑप्शन की हेल्प से।
ठीक है, यहाँ पास मैंने दो इमेज लिया है, और भी इमेज लेना है तो सेम वही चीज़ है, आपको यहाँ बॉटम में जो प्लस साइन है उसकी हेल्प से आप नया इमेज ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पास आपने देखा कि मैंने यहाँ पास दो इमेज लिया। अब दोनों इमेज का क्या करना है आपको, जैसे ही आप सेव करते हैं तो बाय डिफ़ॉल्ट इसका पीडीएफ बन जाता है। चलिए देखते हैं कैसे। बस आपको ये सेव बटन पे क्लिक करना है। बॉटम में जो दिख रहा होगा आपको सेव बटन, इस पर आपको टच करना है। ये चलिए टच करते हैं। ये मैंने यहाँ पर टच किया। यहाँ पर देखिए डॉट पी डी एफ, यहाँ पर आपको थोड़ा सा ध्यान देना है। यहाँ पर जो फाइल का नाम है वो स्कैन करके लिखा हुआ है और लास्ट में देखिए डॉट पी डी एफ लिखा हुआ है। तो डॉट पी डी एफ को आपको डिलीट नहीं करना है, डॉट पी डी एफ को आपको रहने देना है। केवल ये जो एरिया आपको दिख रहा है, ये जो सेलेक्टेड आपको दिख रहा है ब्लू कलर से, केवल उसे आप डिलीट कर लीजिए। लास्ट में डॉट पी डी एफ रहने देना है, उसे डिलीट नहीं करना। ठीक है, मान लीजिए ये क्लास टेन का पेपर है तो मैं यहाँ लिख देता हूँ class ten F I T. ठीक है, dot P D F by default दिया ही है। उसके बाद आपको सेव बटन पे क्लिक कर देना। ये सेव बटन पे मैंने क्लिक कर दिया। यहाँ पर देखिए वेटिंग टू अपलोड दिख रहा होगा आपको, ये अपलोड होना शुरू हो रहा। ये जब तक अपलोड हो रहा है तो एक चीज़ और आपको बता दूं कि अगर ये अपलोड नहीं होता, ये हो गया अपलोड, अगर ये अपलोड नहीं होता तो आपको क्या करना होगा, आपको यहाँ पास लेफ्ट साइड में देखिए थ्री डॉट्स बने हुए हैं, उस पर जाना होगा और यहाँ पास सेटिंग का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा होगा, ये सेटिंग ऑप्शन, इस पर जाइएगा। इस पर जाने के बाद यहाँ पास यहाँ पास ऑप्शन दिख रहा होगा, देखिए यहाँ ध्यान से, ये वाला जो बटन है ये बाय डिफ़ॉल्ट किसी किसी मोबाइल में ऑन होता है। ऑन होने से प्रॉब्लम क्या होगी, जब ये ऑन होगा इसका मतलब है कि केवल वाईफाई से जब मोबाइल कनेक्ट होगा आपका तभी कोई भी चीज़ यहाँ पास अपलोड होगी आपके गूगल ड्राइव में। यहाँ क्लियरली मेंशन है transfer file only over WiFi. ठीक है, अगर ये ऑन है इसका मतलब जब वाईफाई से कनेक्ट होगा तभी गूगल ड्राइव में आप कोई चीज़ अपलोड कर सकते हैं। अगर ये ऑन है तो इसे ऑफ कर दीजिएगा तो फिर अपलोड हो जाएगा। ठीक है, चलिए बैक चलते हैं। हमने अपलोड कर लिया, हमने नाम दिया था क्लास टेंथ एफ आई टी। अब इसे क्लोज़ कर लीजिए। इसके बाद आपको आपका जो ग्रुप है व्हाट्सएप ग्रुप, उस ग्रुप में जैसा कि मैंने बताया था एक पीडीएफ फाइल था और दूसरा एक गूगल ड्राइव का लिंक दिया हुआ था। तो पीडीएफ में तो आपका क्वेश्चन पेपर है। अब इस क्वेश्चन पेपर को आपने देख भी लिया, इसका आंसर भी आपने तैयार कर लिया, उसे स्कैन भी कर लिया। अब बारी है उसको अपलोड करने की, लास्ट स्टेप आपका। तो उसके बाद लिए क्या करना पड़ेगा आपको, जो सेकेंड लिंक भेजा जाएगा गूगल ड्राइव का, ये वाला जो लिंक है गूगल ड्राइव का, इसे ओपन कर लेना है आपको।
फाइल का नाम आपको याद रखना है कि जो भी आपने बनाया था पीडीएफ फाइल, जो इमेजेस थे, जो आपने आंसर लिखा था, उसका जो आपने स्कैन किया था और फाइल का नाम दिया था, वो नाम आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर देखिए स्टूडेंट को अपना नाम लिखना है। सपोज़ हम यहाँ लिख देते हैं ए, उसका एडमिशन नंबर जो भी हो वन वन, और उसके बाद सेक्शन, किस सेक्शन में आप पढ़ते हैं, ए बी सी जो भी सेक्शन हो आपका वो सेक्शन डाल दीजिएगा। बस ज़्यादा इन्फॉर्मेशन यहाँ पास नहीं है, केवल आपको अपना नाम डालना है, अपना एडमिशन नंबर डालना है और किस सेक्शन में आप पढ़ते हैं, टेन ए में है, टेन बी में है, five A five B, six A six B, जो भी हो आप यहाँ पास सेट कर लीजिएगा। उसके बाद मेन जो ऑप्शन आता है आपका लास्ट में दिख रहा होगा upload file in PDF format only. यहाँ पास जो आपने पीडीएफ अभी बनाया था, जो भी स्कैन किया था, वो यहाँ पास आपको अपलोड करना है। कैसे अपलोड करना है, बस यहाँ ऐड फाइल जो दिख रहा है उस पर आप टच कीजिएगा। जैसे ही ऐड फाइल पे आप टच करेंगे, यहाँ पास देखिए माई ड्राइव का ऑप्शन दिख रहा होगा, माई ड्राइव पे आपको जाना है। ये माई ड्राइव पे गए, बस यहाँ पर देखिए जो सर्च बॉक्स यहाँ पास दिख रहा है आपको, ये सर्च बॉक्स, इसमें आपको वो फाइल का नाम लिख देना है जो आपने भी सेव किया था। उस फाइल का हमने नाम दिया था क्लास, ये देखिए क्लास टेंथ एफ आई टी करके ये फाइल आपको यहाँ पास दिख रही होगी। जैसे ही आप टाइप करेंगे अपने आप वो सर्च करके दिखाने लगेगा। तो class tenth F I T, class tenth F I T, या तो फिर चलिए इसको क्लोज़ कर देते हैं, यहाँ से क्लोज़ बटन है, या तो ये डायरेक्टली सर्च किया हमने अपलोड हो गया, हो जाएगा, या तो फिर से करके दिखाते हैं आपको माई ड्राइव, या तो आप सीधे यहाँ पास स्क्रॉल करके भी देख सकते हैं। अगर आपको सर्च करने में प्रॉब्लम जा रही है तो आप यहाँ से ऐसे स्क्रॉल करके पेज को आप देख सकते हैं। ये देखिए क्लास टेंथ यहाँ पास आ गया, ये दिख रहा है आपको। आपके पास दोनों ऑप्शन है, या तो इस सर्च बॉक्स में ये जो बॉक्स दिख रहा है इस बॉक्स में आप फाइल का, ये जो बॉक्स है इसमें फाइल का नाम डाल दीजिए, या आप यहाँ से ऐसे स्क्रॉल करके पेज को स्क्रॉल करके भी यहाँ से देख सकते हैं क्या था फाइल का नाम। ठीक है, इसको सेलेक्ट कर लिए। उसके बाद यहाँ पास बटन दिख रहा होगा आपको सेलेक्ट का, सेलेक्ट हो गया। ये देखिए जब तक यहाँ पास कोई फाइल आपकी ना दिखे, जिस नाम से आपने फाइल बनाया था, तब तक आपको सबमिट नहीं करना है। जब आपको फाइल का नाम यहाँ दिखेगा इसका मतलब है कि फाइल यहाँ पास अपलोड हो गई। ठीक है, इसके बाद अपलोड करने के बाद जस्ट नीचे एक सबमिट का बटन है, बस उसे आपको सबमिट कर देना। ये सबमिट पे मैंने टच कर दिया, ये सबमिट हो गया। ठीक है, इस तरह का मैसेज लास्ट में आपको दिखना चाहिए कि जो भी रिस्पॉन्सेस है हैज़ बीन रिकॉर्डेड। ठीक है, इसका मतलब कि आपका जो पेपर है वो टीचर के पास सबमिट हो गया। ठीक है, तो इस तरह से आप बहुत ही ईजी तरीके से अपना पेपर स्कैन करके एक पीडीएफ फॉर्मेट में क्रिएट करके फाइल को अपलोड कर सकते हैं। आई थिंक सारा स्टेप आपको समझ में आ गया होगा। कोई डाउट हो इससे रिलेटेड तो आप मुझसे पूछ सकते हैं।